हेलो दोस्तों, आज हम सावरकर की जीवनी का पार्ट थ्री स्टार्ट कर रहे हैं। बचपन से ही विनायक को हिंदू समाज में फैली जाति प्रथा की कुरीतियाँ कलंक समान लगती थी। अपने छोटे से स्तर पर उन्होंने कई बार इनका उल्लंघन भी किया। महत्वकर्ण ब्राह्मण और जमींदार कुल का होने के बावजूद उनके सभी मित्र निर्धन और कथित निचली जातियों से संबंध रखते थे। दर्जी समाज से आने वाले परशुराम दर्जी और राजाराम दर्जी उनके घनिष्ठ मित्र थे। उनके पिता एक नौटंकी का संचालन करते थे, जहाँ वह महिला पात्रों की भूमिका निभाते और लावनी नामक मधुर गीत गाते। तीनों मित्र एक साथ खाना खाते और उनके मित्रों की माता विनायक को भी अपने ही पुत्र की तरह स्नेह करती। स्थानीय भूमि विभाग अधिकारी के पुत्र गोपाल राव आनंद राव देसाई के अलावा वामन राव धोपावकर, बापू कुलकर्णी, त्वत्मेक दर्जी, बालू कुलकर्णी, भीखू बजारी, सावलाराम सोनार बापू और नत्थू विनायक के अन्य निकटवर्ती मित्र और सहयोगी थे। एक काल्पनिक मंदिर का निर्माण कर उसमें अपने इष्ट देव को स्थापित करना और एक साथ उनकी पूजा में शामिल होना इन बालकों का पसंदीदा शगल रहता। बाद में वह अपनी खिलौना पालकी की विविध यात्रा भी निकालते। यह सभी बालक अपनी प्रतिभाशाली मित्र विनायक में उभरती राजनीतिक चेतना और क्रांति के फलते फूलते बीज के भी साक्षी बने। विनायक अपनी उम्र से कहीं अधिक पढ़ाकू भी थे। अपने मित्रों के बीच बैठकर विनायक को अपनी पसंदीदा समाचार पत्रों और पुस्तकों को ज़ोर ज़ोर से पढ़ने का भी शौक था ताकि सब एक साथ ज्ञानवर्धक कर सकें। अंततः बहुत छोटी सी आयु से ही स्पर्धा की बजाय साम, सामुदायिक रहन सहन और सामंजस्यता में प्रगति की भावना विनायक में गहरे घर कर गई थी। तार्किक सोच का सहारा लेना और परंपराओं पर सवाल उठाना भी उनके जल्दी ही सीख लिया था। एक बार घर में एक रंग बिरंगी पुस्तक हाथ लगती है, उन्होंने उसे पढ़ने की ठानी। हालाँकि ये पुस्तक संस्कृत में थी और उन्हें बहुत कम समझ में आई। जब दामोदर पंत को पता लगा कि उनका बेटा आरण्यक पढ़ रहा है तो वह कुपित हुए। उस समय यह धारणा प्रबल थी कि घर में आरण्यक पढ़ने वाले का भावी सामाजिक जीवन आहत होता है, इसलिए उसे वन के एकांत में ही पढ़ना चाहिए।
इस सोच का विनायक पर गहरा असर पड़ा। उन्हें हैरानी हुई कि उनके पिता जैसा बुद्धिमान पुरुष कैसे अंधविश्वास में यकीन रखता है। इस भावना का उपवास करते उन्होंने बिना किसी को बताए पुस्तक पढ़ना जारी रखा और खुद को साबित किया कि यह केवल दकियानूसी और मनगढ़ंत बातें हैं। बचपन से ही विनायक का इतिहास बहुत आ, को इतिहास बहुत भाता था। पुस्तकों की अलमारी के शीर्ष पर रखी हुई a short history of the world उन्हें अपनी ओर ताकती दिखी तो उन्होंने लपक कर उसे उठा लिया। दुर्भाग्यवश पुस्तक का पहला हिस्सा फटा हुआ था और अरब के इतिहास से उसका आरंभ हो रहा था। इसके प्रत्येक सच्चे और व्यवहारिक इतिहासकार के समक्ष आने वाली शासक दुविधा उनके सामने भी आ खड़ी हुई। उनका युवा मस्तिष्क कुलबुलाने लगा कि यदि इन विनष्ट पत्रों को पुनः जोड़ भी दिया जाए तो क्या फिर भी ये कथा के आरंभ तक पहुँचा जा सकता है? उन कथाओं का क्या होगा जो इस किताब में प्रकाशित सभी घटनाओं से पहले छट चुकी थी और जिन्हें कभी लिखा नहीं जा सकता? क्या हम एक सभ्यता के तौर पर उन्हें हमेशा के लिए खो चुके हैं? इतिहास लेखन के प्रति उनके इस दर्शक की झलक उनकी कविता सप्तश्री में मिलती है, जिसे वह पुरजोर तरीके से कहते हैं कि यदि हमें विश्व इतिहास को समझना है तो उसका अंश मात्र ही मिलेगा, क्योंकि उसका आरंभ हमेशा के लिए विस्मृत रहेगा। ऐसे समय जब उनके अधिकांश सहपाठी स्कूली किताबों को पढ़ने के नाम से भी थर्राते थे, विनायक के युवा और उर्व मस्तिष्क में ऐसे विचार जड़े बना रहे थे। पुस्तकों की उसी अलमारी में उनके लिए कई और खजाने भी थे। 1874 से प्रकाशित हो रही विष्णु शास्त्री, कृष्ण शास्त्री चिपलूणकर की मासिक निबंधमाला ने उनका ध्यान अपनी ओर खींचा। वह उनकी पसंदीदा पुस्तकें साबित हुई। चिपलूणकर महाराष्ट्र में राष्ट्रवाद पर ज़ोर देने वाले मुखर प्रवक्ता थे। अपने इस प्रभावशाली कार्य के ज़रिए उन्होंने पूना के लोगों में उनके गौरवशाली अतीत के बारे में बताकर अंग्रेज़ी शासन पर प्रश्न दागे थे। महाभारत के अनूदित संस्करणों, केसरी समाचार के संस्करण, सद्मदीप नामक मासिक पत्रिका, होमोकर के ग्रंथ इलियड से लेकर मोरोपंत एवं वामन जैसे दिग्गज मराठी कवियों का काव्य भी वहाँ था।
विनायक ने पूरी निष्ठा से इन पुस्तकों का अध्ययन किया। यह सब कार्य उन्होंने ग्यारह वर्ष की आयु से पहले ही कर लिए थे। उन्होंने समकालीन मुद्दों पर अपने निबंधों में चिपलूणकर की शैली का अनुकरण किया। विनायक के अंतर्मन में कविता का जन्म आठ वर्ष की आयु से ही होना चालू हो गया था। हालाँकि उन्हें मराठी के ओवी, फटका और आर्य काव्य छंदों का उपयोग किया, परंतु उन्हें सबसे अधिक मोरोपंत के आर्य छंद ने आकर्षित किया। दुर्भाग्यवश उनके अध्यापकों एवं स्कूल हेडमास्टर ने उनकी काव्य प्रतिभा को नहीं समझा और उसे फितूर समझकर खारिज कर दिया। हालाँकि एक शुरुआती हेडमास्टर ज़रूर विनायक की काव्य प्रतिभा के प्रति संवेदनशील थे। वह एक ओर विनायक से अपने निजी काम कराते तो दूसरी ओर उन पर गहरा विश्वास भी करते थे। विनायक को वह स्कूल की मुहर का ध्यान रखने का सबसे ज़रूरी कार्य सौंपते तो खुद दोपहर में झपकी लेने के लिए विनायक से स्कूल की देखभाल करने का हल्का फुल्का काम भी करवाते। इसके बदले वह विनायक की आर्य छंद की कविताएँ भी पूरे धैर्य के साथ सुनते थे। परंतु इनके बाद जो हेडमास्टर आए वह स्वयं कवि थे और विनायक के प्रति उन्हें विशेष विरति भी थी। जब युवा बालक उनके पास अपनी कविताएँ लेकर पहुँचा तो उन्हें एक नज़र देख उन्होंने उसे एक और फेंक दिया और कहा कि मात्र तुकबंदी से कोई कवि नहीं बन जाता। सावरकर ने अपने संस्करणों में लिखा है कि उन्हें जीवन भर इस बात का मलाल रहा कि काश कोई संवेदनशील और स्नेहशील मार्गदर्शक इस दिशा में उन्हें सही मार्ग दिखाता। परंतु हिम्मत न हार कर वे लिखते रहे। अपनी कविताओं का विभिन्न समाचार पत्रों को भेजते रहे। उनके और उन, और पूरे परिवार के लिए वह क्षण बहुत गौरवशाली था जब पहली बार उनकी कविता स्वदेशी की फटकार समाचार पत्र जगत हितैषी में प्रकाशित हुई। यह पल उन सबको देखने वाले को आईने की तरह था जो उनके प्रयासों का उपहास करते थे। वही समाचार पत्र के संपादक इस तथ्य से अनजान थे कि जिस कवि को उन्हें को उन्होंने प्रकाशित किया है वह एक बारह वर्षीय बालक है। धर्म ग्रंथ, इतिहास, काव्य और महाकाव्यों को पढ़ने की उनकी आदत के कारण विनायक कई बार अपने स्कूली कार्य में पिछड़ जाते, परंतु इस समस्या को पार पाने के लिए उन्होंने एक अनोखी विधि ईजाद की। जिस रोज स्कूल का काम वह पूरा नहीं कर पाते, वह देर से स्कूल पहुँचते और सबसे पिछली वाली सीट पर जा बैठते। जब तक उनकी बारी आती वह कार्य पूरा कर चुके होते, जबकि अन्य छात्र अभी अपने पर्चे जमा कराने की प्रतिक्रिया में ही होते।
विनायक अव्वल दर्जा हासिल कर अध्यापकों की वाहवाही बटोरते। समाचार पत्र पढ़ने की आदत से उन्हें तत्कालीन महाराष्ट्र और देश भर के घटनाक्रमों से अवगत करवाया। वह खास वह खासा उथल पुथल भरा समय था, जिसके प्रत्येक पक्ष में उनकी गहरी रुचि थी। महाराष्ट्र का सामाजिक राजनीतिक परिदृश्य। अठारह अठारह के बाद महाराष्ट्र की ज़मीन पर जो महत्वपूर्ण जन जनसांख्यिकीय परिवर्तन आया, वह था कि पूर्ववर्ती पेशवा शक्ति की राजधानी पूना की लोक प्रतिष्ठा के मामले में आई कमी। अनेक धनिक सावरकर बैंकर परिवार, जिन्हें निजी कोष भरे रहते थे, का महत्व एकाएक समाप्त हो गया था। छिन्न भिन्न पेशवा सेना के सदस्य बेरोजगार हो गए थे। पूना के स्थान पर बंबई अधिक आधुनिक महानगरीय स्वरूप और आर्थिक विकास का महत्वपूर्ण केंद्र बनकर उभरने लगा। 1830 के दशक में शुरू हुए चीन के साथ अंग्रेज़ों के व्यापार के बाद बंबई लिवरपूल से, से लेकर कैंटन तक ईस्ट इंडिया कंपनी की वास्तविक जीवन रेखा का सेतु स्थापित हुई। यहाँ कपड़ा उद्योग की नींव पड़ी। सूत का पहला कारखाना 1851 में कावसजी दावर ने स्थापित किया। 1880 तक कारखानों की संख्या 43 और 1885 तक यह आंकड़ा 73 तक जा पहुँचा। महत्वपूर्ण पक्ष यह था कि इस आर्थिक पुनरुद्धार के कर्ता धर्ता अधिकांश गैर मराठा थे। अंग्रेज़, फारसी, भाटिया और खोजा का बंबई के कपड़ा उद्योग पर एकाधिकार था, जबकि मराठी भाषी कारखानों में काम करने वाले कर्मचारी तक ही सीमित रह गए थे। उनकी हालत बदतर हो चली थी। जब बंबई के गवर्नर मॉन्स्टुअर्ट एल्फिंस्टन ने शैक्षणिक संस्थाओं के एक समूह की स्थापना की तो शिक्षा क्षेत्र में भी बंबई ने मोर्चा फतेह कर लिया था। बाद में 1870 के दशक में जाकर पुणे ने सामाजिक राजनीतिक परिदृश्य में हर दूसरे मुद्दे पर बंबई के बरक्स विकल्प स्थापित कर, करने शुरू किए। एक और जहाँ बंबई विभिन्न मुद्दों पर प्रगतिशील, मुक्त और मध्यम मार्गी विचार रखता था, वहीं पुणे में पारंपरिक और यहाँ तक कि आदिवादी सोच का बोलबाला दिखता था। महाराष्ट्र की सांस्कृतिक राजधानी की धुरी को पूना की ओर घुमाने में जिन प्रवक्ताओं की भूमिका रही, उनमें एक महत्वपूर्ण नाम न्यायाधीश महादेव गोविंद रानाडे 1842 से 1901 तक का था।
जिन्होंने इस कार्य की बुनियाद अपने तबादले के बाद पूना में 1871 में रखी थी। महादेव गोविंद रानडे उदारपंथी थे और बंबई उच्च न्यायालय में न्यायाधीश के तौर पर कार्यरत थे। और वह महिला शिक्षा तथा विधवा विवाह के संबंध में प्रचलित पुरातनवादी विचारों को दूर करने में लंबे समय से प्रयासरत थे। अनेक सामाजिक, राजनीतिक और सांस्कृतिक संस्थाओं से जुड़ाव और अपने विस्तृत लेखन के दम पर उन्होंने सामाजिक सुधार और अंग्रेजी शासन के खिलाफ पुरजोर आवाज उठाई और स्वदेशी तथा देसी प्रयासों से औद्योगिक एवं आर्थिक निवेश के पक्षधर थे। इसी दौरान 1870 में पूना में गणेश वासुदेव जोशी, लोकप्रिय नाम सार्वजनिक काका, के नेतृत्व में सार्वजनिक सभा की स्थापना हुई, जो पूना के बौद्धिक वर्ग और उसके माफत प्रेसिडेंसी की समूची मराठी भाषा जनता की आवाज़ बनी। प्रशासन से लेकर अकाल राहत और समाज सुधार तक के कार्यों में सरकार को निरंतर ज्ञापन देने वाली इस सभा ने महाराष्ट्र के राजनीतिक परिदृश्य में पूना से जुड़ा नया अध्याय लिखा और रानडे इसके अटूट अंग बने रहे। 1880 में विष्णु शास्त्री कृष्ण शास्त्री चिपलूणकर से प्रेरित युवा सनातनियों ने पूना में न्यू इंग्लिश स्कूल की स्थापना की। इसका मुख्य उद्देश्य अंग्रेजी शिक्षा को समाज में सर्वसुलभ बनाना था। वित्त की समस्या से पार पाने के लिए उन्होंने अनोखी विधि अपनाई। अध्यापकों ने बिना मेहनताना लिए काम करना स्वीकार किया। डेक्कन स्टार के संपादक एम बी नामजोशी ने समाचार पत्र को स्कूल के साथ जोड़ दिया। स्थानीय भाषा एक अन्य समाचार पत्र भी उन्हें अपना सहयोग दे रहा था। समाचार पत्रों से होने वाले लाभ को स्कूल की गतिविधियों में सहयोग हेतु इस्तेमाल किया जाता था। 1881 के पूर्वोदय में चिपलूणकर जी के नेतृत्व में बाल गंगाधर तिलक ने स्कूल की गतिविधियों की अगुवाई की। एक उत्साही युवा गोपाल गणेश अगरकर भी जल्द ही उनसे आ जुड़े। उन्होंने दो अखबार पत्रों मराठा और केसरी का प्रकाशन आरंभ किया। कुछ ही समय में स्कूल की आर्थिक तौर पर सफल और सक्षम हो गया। इससे इसके संस्थापकों को 1884 में डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी और उसी वर्ष के अंत में फर्ग्यूसन कॉलेज की स्थापना करने की प्रेरणा मिली।
हालाँकि जो विभूतियाँ शिक्षा प्रसार के व्यापक लक्ष्य को लेकर एक मंच पर आई थी, उनमें विशेषकर तिलक और अगरकर के बीच वैचारिक मतभेद उभर कर सामने आने लगे। जहाँ एक ओर केसरी के आलेख समाज सुधारक और हिंदू समाज के प्रति सरकार को कानून बनाने के पक्ष में कहते, वहीं उसी सप्ताह मराठा में तिलक की लेखनी इससे ठीक विपरीत आवाज़ बुलंद करती। प्रत्येक सामाजिक और राजनीतिक मुद्दे पर उनके विरोधी पक्ष जनता के सामने होते। अतः 1888 में तंग आकर अगरकर ने एक अंग्रेज़ी भाषी समाचार पत्र सुधारक की शुरुआत की। इस कार्य में एक युवा सहयोगी गोपाल कृष्ण गोखले उनके साथ थे, जो 1886 में सभा के साथ जुड़े थे। वैचारिक बहस से उपजी गर्मी के कारण अगरकर ने कई तीखे पत्र लिखे, जिनमें उन्होंने तिलक के बर्ताव की भर्त्सना करते हुए उन पर अनेक सामाजिक कार्यों, जन भावना, मैत्री, ईमानदारी और एकता की कीमत पर स्वयं के महिमा मंडल का आक्षेप लगाया। अतः अब अब तक साथी रहे दोनों पुरोधाराओं के बीच की कटुता खुलकर सभा के सामने आ गई, जिसमें इंदौर के होलकर महाराज द्वारा सभा को दिए गए अनुदान के अगरकर द्वारा दुरुपयोग पर भी चर्चा हुई। इस संदर्भ में एक गर्मा-गर्म बैठक के बाद तिलक ने इस्तीफा दे दिया। सहयोगियों को अपने विचार, नेतृत्व और असर में लाने में असफल होने पर निराश होकर तिलक सभा से अलग हो गए। परंतु जाते हुए वह अपने साथ दोनों समाचार पत्रों मराठा और केसरी के एकाधिकार भी लेते गए। ये दोनों समाचार पत्र उनके साथ धोखा करने वालों के खिलाफ मोर्चा खोलने में उनके लिए अमूल्य औज़ार साबित हुए और इन्हीं के दम पर उन्होंने दक्खन की राजनीति में अपनी राजनीतिक कुशलता और असर का लोहा भी बन मनवाया। इसके बाद मध्यमार्गी, उदारवादी और आत्मालोचक सुधारक तथा हिंदू चेतना, उग्र राष्ट्रवादी और उग्रपंथी विचारों वाले परस्पर विरोधी वैचारिक धड़ों के बीच युद्ध रेखाएँ स्पष्ट हो गई।